नमश्कार हींगोटी आयरवेदा में आपका स्वागत हैं आप मानव शरीर के रूप वे उनके इलाज से सम्मदित अधिक जानकारी चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर लिजे ताकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिपिकेशन आपको मिलती रहें पारिश का मौसम शुरू होते ही कई गंबीर बिमारियों का खत्रा बढ़ जाता है पारिश की वज़े से इंफेक्शन और टैको बुखार जैसे समस्याय जादा फैलती है इस मौसम में बच्चे भी जादा बिमार बढ़ते है पारिश में जरा सा भी भीगने के बाद बच्चे फ्रियों का शिकार हो जाते है दरसल बच्चों के शरीर की रोक ट्रती रोतक शमता कमजोर होती है इसकी वज़े से बारिश में भीगने के बार बच्चों के बिमार होने का खत्रा जादा रहता है इस मोसम में बच्चों को बिमार होने से बचाने के लिए पेरेंट्स को विशे साथानियों का ध्यान रखना चाहिए बारिश के मोसम में बच्चे अक्सर भीट जाते हैं या भार मिट्टी में खेलें लगते हैं इससे बच्चों में infection, viral बुखार, monsoon flu जैसे परिशानियां हो जाती हैं आईए इसमें हम विस्तार से जानते हैं बारिश के मोसम में बच्चों को monsoon flu से बचाने के टिम्स बारिश के मोसम में monsoon flu के अलावा कई अंदे बिमारियों का भी खत्रा रहता है इस मोसम में मच्चर तेजी पनमते हैं इसके कारण मच्चर जनित बिमारियों का खत्रा भी बढ़ जाता है बारो पिशेग्य कहते हैं कि इस मोसम में होने वाली बिमारियों से बच्चों को बचाने के लिए उनका टीका करन होना बहुत ज़रूरी है इसलिए डॉक्टर बच्चों को फ्लू शोर्ट्स लगवाने की सगा देते हैं बस्चों को मौंसुन फ्लू और इस मोसम की बिमारियों से बचाने के लिए इन बातों का ध्यान रखे पहला, बच्चे अकसर बारिश में भीगने की जिद करते हैं बारिश में भीगने के बाद उन्हें जाद देर बाहर नहीं रखना चाहिए बारिश या मिटी में खेल कर आने के बाद बच्चों को सही डंग से नहलाए और साफ करे बच्चों को जर्म्स और दूल मिटी लगे कपड़े ना पहनने दे इस मोसम में हाईजीन का ध्यान रखने से बिमारियों का खत्रा कम होता है दूसरा, बरसाथ के मोसम में बच्चों को बिमार होने से बचाने के लिए डाइट का विशेस त्यान रखना चाहिए इस मोसम में बच्चों को डेरी प्रोडेक्ट्स, नर्ट्स, हरी सबजिया का सेवन करवाए बारिश के मोसम में street food या jump food का सेवन करने से बचे तीसरा, इस मोسم में बच्चों अनाविशक बाहर जाने से रोखे बारिश के मोسم में बाहर गंधिकी जादा रहती है इसमें जाने पर बच्चों के सकर्मित होने का खत्रा जादा रहता है चोथा, आइसक्रीम और कोल्डिन तो बच्चों की फेवरेट होती है लेकिन इम्मिनिटी कमजोर होने की वज़े से जब मोसम में बतला हो रहा होता है तो बच्चों को सर्दी जुखाँ और बुखार होने की संभावना अधिक होती है बतलते मोसम में आप इन तरीकों को अपना कर बच्चों की सेहत का ध्यान रख सकते है अगर बच्चा बिमार पढ़ता है तो ऐसे में तुरण डॉक्टर से संभर करें क्योंकि बच्चों की मामले में लापरवाही करना ठीक नहीं क्योंकि कई बार आपका बच्चा कई अन्यकार्णुस्त के जबते भी बिमार पढ़ सकता है बच्चों के आहर में बदलाव करने या उसे किसी भी तरह की दवाईयां देने से पहले डॉक्टर पर प्रामर्श करना ज़रू क्योंकि वह आपके बच्चे की जाच करने के बाद आपको यह पहतर तरीके से पता सकते हैं कि आपके बच्चे के लिए क्या सही है दोस्तों, आप एमारे चैनल को देखते रहें, लाइप करें, सब्सक्राइब करें, अपनी दोस्तों को शेर करें, जिससी जाधा से जाधा लोग स्वास्ते लाप राफ्ट कर सकतें। हम समय से में तर आपको अनेक ओष्टियों के बारे में पिमारियों के बारे में जानकारी देखते रहेंगें धन्यवाद